सो Hello Dosto, माइक्रोसॉफ्ट का इवेंट जैसे कि कल कंप्लीट हो गया है और आज इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन बताएंगे विंडोज़ 11 के बारे में जो कि आपको जानना बहुत ज़रूरी है। और साथ ही साथ अगर आप gamer हैं तो इस वीडियो पे लास्ट तक बने रहिएगा क्योंकि ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और वीडियो के लास्ट में हम आपको बताए हैं कि आप कैसे विंडोज़ insider program के थ्रू विंडोज़ 11 का अर्ली बिल्ड अपने सिस्टम में इंस्टॉल कर सकते हैं बहुत ही सिंपल स्टेप में। और आपका ज़्यादा टाइम ना लेते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों जो विंडोज़ 11 का ओएस है वो काफ़ी ज़्यादा लाइट बनाया गया है, जिसके हेल्प से आपका लैपटॉप की बैटरी बैकअप बहुत इंक्रीज हो जाएगी। और इसमें जो नेक्स्ट लेवल की मल्टीटास्किंग देखी जा रही है वो काफ़ी ज़्यादा ओपी है, because कभी भी आप अपने ऐप और किसी प्रोजेक्ट पे अगर काम कर रहे हैं तो स्विच बहुत जल्दी हो जाएगी। इसी के साथ साथ इसमें एक और फीचर ऐड किया गया है कि अगर आप मल्टी मॉनिटर पे काम कर रहे हैं और सेकेंड डेस्कटॉप पे कोई ऐप या प्रोजेक्ट ओपन किए हैं और अगर आप उसको डिस्कनेक्ट करते हैं और फिर से कनेक्ट करते हैं तो आपको सारे प्रोजेक्ट और ऐप जैसे उसमें ओपन थे वैसे ही आपको मिलने वाले हैं, उसमें कोई भी चेंजेस नहीं होने वाला है। और इसके साथ आपको पर्सनलाइज्ड डेस्कटॉप का ऑप्शन मिल जाता है, जिसके हेल्प से आप डेस्कटॉप को मॉडिफाई कर सकते हैं अपने वर्क के लिए अलग से, अपने गेमिंग के लिए, अपने होम के लिए। आप डिफरेंट सिचुएशन में आप इसको मैनेज कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। इसके बाद बात करते हैं कि एक न्यू ऐप जो कि विंडोज़ में इनबिल्ट आपको मिलने वाला है, जिससे आप लोगों से कनेक्ट हो सकते हैं, उनसे वीडियो कॉल, टेक्स्ट और इमेज भी शेयर कर सकते हैं। इसके थ्रू आप वर्ल्ड में किसी से भी कनेक्ट हो सकते हैं, चाहे वो एंड्रॉयड यूज़र हो, आईओएस यूज़र हो या विंडोज़ यूज़र हो। और मोबाइल, टैबलेट और लैपटॉप सब में ये वर्क करने वाला है। तो अब बात करें विंडोज़ 11 के विडजेट के बारे में, तो इसको भी बहुत एडवांस बना दिया गया है। इसके हेल्प से आप अपने डेस्कटॉप पे ही अपने वेदर रिपोर्ट देख सकते हैं और न्यूज़ वगैरह सारा इन्फॉर्मेशन आपके अपने डेस्कटॉप पे दिख सकता है, उसको आप फुल स्क्रीन में भी देख सकते हैं। और आपको बता दें कि टच डिवाइस में विंडोज़ 11 का ओएस बहुत ही अच्छा काम करने वाला है। आपको इसमें कई ट्रांजिशन देखने वाले हैं, जिससे आप किसी भी टैब को मूव करते हैं तो बहुत ही स्मूथनेस आपको मिलेगा और जेस्चर भी मिल जाएगा काफ़ी ज़्यादा आपको। और इसी के साथ साथ आपको जैसे अगर आप टाइप करते हैं टच डिवाइस में तो आपको वॉइस रिकग्नाइजेशन का आपको सपोर्ट मिल जाता है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। तो अब बात करते हैं इंटरटेनमेंट के बारे में। तो माइक्रोसॉफ्ट ने विंडोज़ 11 में आपके इंटरटेनमेंट के बारे में बहुत ही ज़्यादा सोचा है। माइक्रोसॉफ्ट स्टोर में जाके आप सिंगल क्लिक में किसी भी मूवी को तुरंत कनेक्ट कर सकते हैं अपनी टीवी से और उसको अपनी टीवी से ही इंजॉय कर सकते हैं। सो अब बात कर लेते हैं गेमिंग के बारे में। और अगर आप gamer हैं तो समझ लीजिएगा कि विंडोज़ 11 सिर्फ आपके लिए बना है, because ये दो चीज़ जो कि है सुपीरियर ग्राफिक और डायरेक्ट स्टोरेज, ये दोनों मिलके आपके गेमिंग के परफॉर्मेंस को बहुत ही एडवांस लेवल पे पहुंचाने वाले हैं। सुपीरियर ग्राफिक के हेल्प से जो आपको गेम का लुक मिलने वाला है वो शायद ही आपको पहले विंडोज़ के ओएस में आपको देखने को मिलता होगा। और साथ ही साथ इसमें जो कलर एडजस्टमेंट है वो भी बहुत ही अच्छा मिलने वाला है। आप स्क्रीन पे देख सकते होंगे कि डिफरेंस आपको सामने दिख रहा है। और वहीं बात करें कि डायरेक्ट स्टोरेज के बारे में, तो ये आपके गेम की लोडिंग स्पीड को बहुत ही फास्ट बना देगा और आपका गेम बहुत जल्दी लोड हुआ करेगा और आपकी परफॉर्मेंस भी बहुत इससे इंक्रीज हो जाएगी, लैगिंग इशू कम हो जाएंगे। और वहीं बात करें कि आप ये सारे गेम कैसे एक्सेस कर पाएंगे, तो आपको माइक्रोसॉफ्ट स्टोर में एक्सबॉक्स का ऐप मिलेगा, तो उसमें आप जाके ये सारे गेम आपको शो होगा और आपको जो गेम चाहिए वहाँ से आप इजीली डाउनलोड करके और कुछ परचेस भी करना पड़ सकता है। तो अब बात करते हैं माइक्रोसॉफ्ट स्टोर के बारे में। इसमें आपको एक बहुत ही बड़ा चेंज देखने को मिलेगा और अब आप विंडोज़ 11 में एंड्रॉयड ऐप्स भी इंस्टॉल कर पाएंगे अमेजॉन ऐप स्टोर के हेल्प से। जैसा कि आप देख सकते हैं स्क्रीन पे कि आपको अब एंड्रॉयड ऐप भी अवेलेबल रहेगा, आप विंडोज़ 11 में उसको चला सकते हैं बहुत ही ईजिली। सो फाइनली अब बात करते हैं कि आप कैसे विंडोज़ 11 का ऑफिशियल अर्ली बिल्ड को इंस्टॉल कर सकते हैं अपने सिस्टम में। इसके लिए बहुत सिंपल सा स्टेप है, आपको बस लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, उस पर क्लिक करना है और विंडोज़ इनसाइडर प्रोग्राम पे रजिस्टर कर लेना है। और जो प्रोसेस होगा उसको कंप्लीट करने के बाद आप रीडायरेक्ट हो जाएंगे अपने विंडोज़ के सेटिंग में और वहां पे आपसे रिस्टार्ट करने को बोलेगा और ये सारा प्रोसेस कंप्लीट करने के बाद आपका विंडोज़ 11 इंस्टॉल हो जाएगा। बस आपको एक बात ध्यान रखनी है कि आपके बायोस में सिक्योर बूट इनेबल होना चाहिए, नहीं तो आपके पीसी में एरर दिखेगा कि Windows can't be install in your system. तो दोस्तों ये था कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन विंडोज़ 11 के बारे में। और अगर आप कोई एक डिटेल में वीडियो देखना चाहते हैं विंडोज़ 11 के फीचर्स के बारे में तो आप टॉप वाली वीडियो पे क्लिक कर सकते हैं, नहीं तो आप दूसरी वीडियो पे क्लिक करके आप गेमिंग के लिए बजट और प्रोफेशनल माइक्रोफोन वाली वीडियो देख सकते हैं, जो कि आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाली है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।